बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में गौतम गंभीर ने साफ किया कि वे KL Rahul को उनकी असफलताओं के बावजूद और मौके देंगे। गंभीर ने कहा, सोशल मीडिया का कोई मतलब नहीं है, टीम और कैप्टन क्या सोचते हैं यह महत्वपूर्ण है। राहुल वास्तव में अच्छी बल्लेबाजी कर रहा है और उसने मुश्किल विकेट पर बांग्लादेश के खिलाफ कानपुर में एक अच्छी पारी खेली। गंभीर ने यह भी कहा कि मुझे यकीन है कि वह जानता होगा कि उसे बड़े रन बनाने हैं और उसके पास रन बनाने की क्षमता है, इसलिए टीम ने उसको सपोर्ट किया है। आखिरकार हर किसी को अंतर्राष्ट्रीय cricket में जज किया जाता है। गंभीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ऐसा लग रहा है कि पहले टेस्ट में न्यूजीलैंड के खिलाफ शानदार 150 रन बनाने के बावजूद सरफराज खान को दूसरे मैच में बाहर बैठना पड़ेगा और KL Rahul टीम में बने रहेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो कृपया लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।